हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है my YouTube channel my online classroom में। और आज इस वीडियो में मैं जो चैप्टर आपको एक्सप्लेन करने वाली हूँ ये क्लास सेवन का Geography का चैप्टर इलेवन है, ये life in the temperate grasslands. तो देखिए इस चैप्टर को हम नोट्स के हेल्प से समझेंगे और पूरा पूरा देखिए जितनी भी इंपॉर्टेंट हेडिंग्स है पहले उनको कवर करते हैं और देखते हैं कि क्या क्या इंपॉर्टेंट हेडिंग्स हमको कंप्लीट करनी है। देखिए चैप्टर का नाम है life in the temperate grasslands. तो पहली बात जो हमें यहाँ समझनी है वो ये कि हमें अच्छे से पता है कि अर्थ पे बहुत तरह की वेजिटेशन, नेचुरल वेजिटेशन यानी प्राकृतिक वनस्पति पाई जाती हैं। कई तरह के पेड़ पौधे आपको देखने को मिलते हैं। इसी तरह से देखिए जो घास के मैदान होते हैं, जो grasslands होती हैं, तो वो भी एक तरह की वेजिटेशन होती हैं, ठीक है। तो जैसे आप देख सकते हो इंट्रोडक्शन में, तो हम जो grasslands पढ़ने वाले हैं ये टेम्परेट रीजन की हैं, यानी वो grasslands, वो घास के मैदान जो टेम्परेट एरिया में पाए जाते हैं। अब इसमें भी देखिए आपके सिर्फ दो हैं जो आपको क्लास वाइज जो होता है ना एक तरह से कि आपकी एज के अकॉर्डिंग ही आपको जो चैप्टर्स है, जितना भी कंटेंट है वो किस हिसाब से आपको प्रिपेयर करना है। तो अभी सिर्फ आपका जो है क्लास सेवेंथ में जो आपको दो टाइप्स ऑफ grasslands प्रिपेयर करने हैं वो हैं prairie, और ये घास के जो मैदान है ये नॉर्थ अमेरिका में पाए जाते हैं, और दूसरा है Veld नाम के घास के मैदान जो कि South Africa में पाए जाते हैं। अच्छा, एक चीज़ मैं और यहाँ आपको आपको बता दूं कि देखिए जो grasslands होते हैं, घास के मैदान, वो डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ में यानी डिफरेंट डिफरेंट जगहों पर डिफरेंट डिफरेंट नाम से जाने जाते हैं, ठीक है। जैसे एक तरह का फूल है या एक तरह का जो फल है या एक कुछ कोई भी चीज़ है उसके डिफरेंट डिफरेंट नाम होते हैं, चीज़ एक ही होती है पर जब आप डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पे जाते हैं तो उनका नाम अलग अलग रूप में उसको पुकारा जाता है। तो इसी तरीके से जो ये घास के मैदान है उनके भी जो नाम है वो कई डिफरेंट डिफरेंट है, पर वास्तव में वो होते सिर्फ घास के मैदान ही हैं, ठीक है। तो इसी तरह से जब नॉर्थ अमेरिका के घास के मैदान आपसे पूछे जाएंगे कि नॉर्थ अमेरिका में कौन से grasslands हैं, तो आप याद रखिएगा इसे, इसका नाम है prairie, और सेकंड जो है South Africa, इसमें कौन सा है तो ये है Veld। तो इनके बारे में हम इस पूरे चैप्टर में जानेंगे कि ये दो टेम्परेट जो grasslands हैं इनमें किस तरह के एनिमल्स पाए जाते हैं, किस तरह की वेजिटेशन यहाँ पाई जाती है, यानी क्या कोई और जो है ट्रीज़ यहाँ पे पाए जाते हैं या नहीं पाए जाते हैं, क्या उनकी कोई इंपॉर्टेंस है कि नहीं है, अगर यहाँ पे जो आ, जो लोग यहाँ पे रहते हैं उनका लाइवलीहुड किस तरीके से है, ठीक है, किस तरह से वो अपना जीवन यापन करते हैं। तो यही सारी चीज़ें हैं जो हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो जैसे कि पहले हमने डिस्कस कर लिया कि टू temperate grasslands के बारे में हम पढ़ेंगे। फर्स्ट है the prairies और सेकंड है the veld। तो आते हैं prairies पे। तो देखिए prairies जो घास के मैदान है यानी जो ये grasslands हैं ये कहाँ पाए जाते हैं, तो ये USA और Canada में पाए जाते हैं। आप देखिए आपके क्वेश्चन भी यहीं से बनेंगे, ठीक है। पहले आपसे टू grasslands पूछ लिए, temperate grasslands, फिर पूछ लिया आपसे कि जो prairies जो है ग्रासलैंड वो कौन से एरिया में पाया जाता है। फिर इसके बाद आपसे मीनिंग पूछ सकते हैं कि इस वर्ड जो है ये एक्चुअली कहाँ से ड्राइव्ड हुआ है, किस भाषा से ये वर्ड आया है। तो ये देखिए जो prairie वर्ड है ये French लैंग्वेज के वर्ड जो है वहाँ से है, यानी आप कह सकते हो ये एक French वर्ड है। और ये आ, इसका मीनिंग क्या होता है, तो इसका मीनिंग होता है meadows और grasslands, ठीक है। तो prairie का मतलब ही होता है घास का मैदान।
This gently sloping, अभी देखिए कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, तो ये gently sloping hilly stretches from the west से ले west of the Mississippi river से लेके जो फुट हिल्स हैं, जो Rocky mountains का निचला हिस्सा है, फुट हिल्स हैं, वहाँ पे ये इस तरह के घास के मैदान पाए जाते हैं। कैनेडियन Prairies जो हैं वो कौन कौन सी प्रोविंसेस को कवर किया हुआ है, यानी जो Canada में ये जो घास के मैदान पाए जाते हैं ये कौन कौन से इलाके में Canada में पाए जाते हैं, तो ये अल्बर्टा, मैनिटोबा और ओंटारियो में पाए जाते हैं। इसी के साथ देखिए जो USA है वहाँ पे ये जो prairie घास के मैदान है, जो grasslands हैं, ये कहाँ तक फैले हुए हैं, तो ये states of North Dakota, South Dakota और आयोवा तक पाए जाते हैं, यानी यहाँ तक फैले हुए हैं। अब हम क्लाइमेटिक Conditions के बारे में पढ़ेंगे कि ये जो घास के मैदान है यहाँ पे किस तरह की क्लाइमेटिक कंडीशन है, किस तरह का रेनफॉल, किस तरह का टेम्परेचर है, तो उसके बारे में हम जानेंगे। इसके साथ ही मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, अगर आप इस चैनल पे न्यू हो तो इस चैनल पे आपको क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक का सोशल साइंस से रिलेटेड स्टडी मटेरियल मिल जाता है। तो इस तरह के और नोट्स, इस तरह के और चैप्टर एक्सप्लेनेशन को देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। और प्लेलिस्ट ऑप्शन पे जब भी आप मेरे चैनल पे आते हैं तो प्लेलिस्ट ऑप्शन पे जाया करिए, वहाँ पे आपको क्लास वाइज आपको इस सारे चैप्टर्स जो हैं अवेलेबल हैं। और अगर आपको कोई चैप्टर ढूंढने में मुश्किल होती है तो आप मुझे कमेंट करिएगा, मैं आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगी। तो अब आते हैं क्लाइमेटिक Conditions पे। तो देखिए क्या क्लाइमेटिक कंडीशन है यहाँ की, तो इस रीजन, ये जो रीजन है ये किस तरह का क्लाइमेट यहाँ पे पाया जाता है, तो ये continental टाइप का क्लाइमेट है यहाँ पे। समर सीजन जो होता है फेयरली बहुत ही ज़्यादा गर्म हो जाता है यहाँ पे, और विंटर सीजन बहुत ज़्यादा ठंडा हो जाता है। वेलोसिटी जो ऑफ विंड की है वो बहुत ही हाई होती है, इसी वजह से यहाँ पे ट्रीज़ नहीं पाए जाते। यानी आप कह सकते हो, देखो हाईलाइटेड वर्ड्स हैं, तो जब आप रिवाइज करोगे इन हाईलाइटेड वर्ड्स को आप देख लोगे तो आपको ऑटोमेटिक जो है अपने पॉइंट्स याद हो जाएंगे। तो आपको ये चीज़ याद रखनी है कि यहाँ पे एब्सेंस ऑफ ट्रीज़ क्यों है, क्योंकि वेलोसिटी ऑफ विंड बहुत हाई है, जिससे आप समझ सकते हो कि इरोजन बहुत ज़्यादा हो जाता है सॉइल का। अब आते हैं कि यहाँ पे जो हवा बहती है उसका नाम क्या है, तो देखिए एक लोकल जो विंड यहाँ ब्लो होती है उसको Chinook बोलते हैं, और ये वार्म विंड होती है। Chinook blows down the eastern slopes of the Rockies. और यहाँ पे जो एवरेज रेनफॉल है वो अबाउट फिफ्टी सेंटीमीटर का रेनफॉल यहाँ पे होता है। फ्लोरा और फाउना पे आ जाते हैं कि किस तरह के एनिमल्स और किस तरह के प्लांट्स यहाँ पाए जाते हैं। फ्लोरा मीन्स वेजिटेशन, प्लांट्स, और फाउना मीन्स एनिमल। तो बेसिकली जो है डोमिनेंट, क्योंकि घास के मैदान है तो जाहिर सी बात है कि ग्रासेस जो हैं, तो इस पॉइंट में ऐसा नहीं है कि कुछ आपको बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा एफर्ट लगाना है और बहुत ज़्यादा आपको लर्न करने की ज़रूरत है, नहीं, आप grasslands पढ़ रहे हो तो ऑब्वियस सी बात है कि यहाँ पे जो डोमिनेंट वेजिटेशन यानी ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में जो वेजिटेशन यहाँ पाई जाती है वो क्या है, वो है ग्रासेस यानी घास। एंटायर रीजन जो है पूरा ट्री लेस प्लेन है, क्योंकि हमने पहले Chinook हवा के बारे में पढ़ लिया, तो ज़्यादा लंबे बड़े पेड़ यहाँ पे नहीं पाए जाते। हाँ, बट रिवर valleys पे अगर आएँ तो रिवर valleys पे वहाँ पे poplars और विलोज नाम के जो ट्रीज़ हैं वो ग्रो होते हैं। अच्छा, घासें कैसी हैं, वो शॉर्ट भी हैं और टॉल भी हैं, यानी छोटी घासें भी पाई जाती हैं और टॉल ग्रासेस भी पाई जाती हैं। इसके अलावा देखिए यहाँ पे और किस तरह के एनिमल्स पाए जाते हैं, क्योंकि हेडिंग थी ना फ्लोरा एंड fauna, तो हमने फ्लोरा के बारे में जान लिया। अब आते हैं fauna पे। तो देखिए prairies में किसका घर है स्पेशली वहाँ पे, तो ये है bison का, और ये अमेरिकन बफेलो है, पर बहुत ज़्यादा इसकी हंटिंग वजह से आज ऑलमोस्ट जो है ये एक्सटिंक्ट है।
हो चुकी है। और प्रेरी डॉग जो है यहाँ पे सेंट्रल USA में वो बहुत ही पॉपुलर एनिमल है यहाँ का। इसके अलावा देखिए रैबिट्स हैं, गोफर्स हैं, केओटीज़ हैं, ठीक है, ये कुछ अदर एनिमल्स हैं। अच्छा देखिए जिस तरह से रैबिट्स हैं इसी तरह से देखिए गोफर्स जो हैं वो रेड लाइक एनिमल्स होते हैं जो होल करके ज़मीन में रहते हैं। और देखिए कयोटीज़ जो हैं ये डॉग्स होते हैं जो वुल्फ की तरह थोड़े से सिमिलर लगते हैं। अब आते हैं people and their economic activities की, जो यहाँ के लोग हैं तो देखिए ऐसे तो है नहीं कि अर्थ में ऐसी कोई जगह है कि यहाँ लोग रहते नहीं, तो बिल्कुल हर इलाके में लोग वहाँ रहते हैं। तो किस तरह का वो आप उनका लाइवलीहुड है, किस तरह से अपने इनकम को अर्न करते हैं, तो वो समझ लेते हैं। तो जो लोग यहाँ पे रहते हैं उनका मेन ऑक्यूपेशन जो है Prairies में जो वो रहते हैं तो एग्रीकल्चर ही उनका मेन ऑक्यूपेशन है, यानी खेती बाड़ी करते हैं। और कौन कौन सी मेन क्रॉप्स वो उगाते हैं, तो कॉर्न है, बार्ले, ओट्स हैं, ऑयल सीड्स हैं, तो इस तरह की फसलें वो उगाते हैं। अच्छा जो वीट है वो याद रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्रॉप है, तो ये देखिए हाईलाइटेड कर दिया। अगर आपसे क्वेश्चन पेपर में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्रॉप पूछा जाए तो आपको याद रखना है कि वीट जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्रॉप है यहाँ की। और जो वीट फार्म्स जो prairie में होते हैं वो बहुत लार्ज होते हैं, ठीक है, यानी आ, आपने देखा होगा कि कुछ कुछ इलाकों में बहुत छोटे भी फार्म एरियाज होते हैं जो खेत हैं, बट जो Prairies में जो खेत होते हैं, वीट फार्म्स होते हैं, वो बहुत ही बड़े होते हैं। और आप यहाँ पे आपको चीज़ याद रखनी है कि लार्ज होंगे इट मीन्स प्रोडक्शन ज़्यादा हो रही है, और प्रोडक्शन ज़्यादा के लिए आपको डिफरेंट डिफरेंट तरह की मशीन्स का इस्तेमाल करना पड़ता है। और ये जो फार्म जो होती है मैनेज की जाती है फार्मर और उनकी फैमिली के द्वारा, और वर्कर्स को भी वहाँ पे रखा जाता है। आप यहाँ पे देखिए आपको जो मॉडर्न मेथड्स ऑफ फार्मिंग है यानी टेक्नोलॉजी है, क्योंकि इतने बड़े बड़े खेतों में पॉसिबल नहीं है कि हाथ से सारा काम हो, तो मशीन्स की रिक्वायरमेंट होती है। तो यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट तरह की मशीन्स जैसे ट्रैक्टर्स हुए, थ्रेशर्स हुए, है ना, तो इस तरह की मशीन्स जो है वो इस्तेमाल होती हैं। इसी में देखिए कंबाइन हार्वेस्टर, ठीक है, तो एक मशीन है कंबाइन हार्वेस्टर, तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कंबाइन हार्वेस्टर मशीन से आप क्या समझते हो। तो देखिए कंबाइन हार्वेस्टर एक ह्यूज मशीन होती है जो क्या क्या काम करती है, which reaps, threshes and sacks wheat in a single operation. तो ये एक सिंगल ऑपरेशन में, ठीक है, फसल की कटाई करती है, छटाई करती है और साथ ही उसको पैक भी कर देती है। तो ये काम एक सिंगल ऑपरेशन में हो जाता है, एक साथ ही हो जाता है, क्योंकि खेत इतने बड़े होते हैं तो ये लेबर्स इतने ज़्यादा वहाँ पे होते भी नहीं हैं, तो इस वजह से मशीन से ज़्यादा से ज़्यादा जो काम है वो आ, करवाया जाता है। फार्म जनरली जो है वो डिवाइडेड होती हैं डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस में, ठीक है, for the rotation of crops. तो यहाँ पे रोटेशन ऑफ क्रॉप्स होती है। इसके अलावा देखिए कॉन्टोर प्लोइंग और स्ट्रिप क्रॉपिंग भी होती है जो वाइडली प्रैक्टिस होती है ताकि सॉइल इरोशन को रोका जा सके। तो देखिए ये जो कॉन्टोर प्लोइंग और स्ट्रिप क्रॉपिंग है ये क्या है, ये एक तरह के मेथड्स होते हैं जिसके द्वारा आप सॉइल इरोशन, ठीक है, सॉइल की जो टॉप लेयर होती है जिसमें ह्यूमस कंटेन होता है वो इरोड हो जाती है। और किसके द्वारा होती है, ये विंड के द्वारा होती है, ठीक है, ये वाटर के द्वारा होती है। तो इस वजह से इसको रोकने के लिए, क्योंकि अगर टॉप लेयर जो है फर्टाइल फर्टाइल सॉइल है वही नहीं होगी तो फसलें किस तरीके से होंगी, क्योंकि फर्टिलिटी ऑफ द सॉइल तो रिड्यूस हो जाएगी। तो सॉइल इरोशन को रोकने के लिए कुछ मेजर्स, कुछ मेथड्स का यूज़ किया जाता है। तो इनमें से दो मेथड जो अभी आपको क्लास वाइज, अब जब क्लास नाइन्थ में आप जाओगे और क्लास टेंथ में आप जाओगे तो इसके बारे में आप बहुत डीप में पढ़ोगे, बहुत सारे मेथड्स हैं, वहाँ से क्वेश्चन भी फाइव मार्क्स का बनता है, ठीक है। तो इस चीज़ को मैंने बहुत डीप में भी एक्सप्लेन किया था, मेरी वीडियो है, और अगर आपको चाहिए तो मुझे आप इन्फॉर्म करना, तो फिर भी मैं आपको यहीं पे एक्सप्लेन कर देती हूँ। देखिए कॉन्टैक्ट प्लोइंग क्या होता है कि खेतों के जो ज़मीन है आपकी, जहाँ आप खेती करने वाले हो, जो खे फील्ड है उसके चारों तरफ बाउंड्री बना दी जाती है ऊंची ऊंची, जिससे क्या होता है जब पानी भरता है खेत में तो वो उसकी वजह से क्या होता है ना कि बाउंड्री है चारों तरफ, तो सॉइल जो है वो इरोड नहीं होगी, ठीक है। सॉइल इरोजन को वो काफ़ी हद तक रोकती है बाउंड्री। इसी तरह से देखिए स्ट्रिप क्रॉपिंग, देखिए जो जेब्रा होता है इसमें आपने स्ट्रिप्स देखी होंगी ब्लैक वाइट। इसी तरह से क्या होता है जब खेती की जाती है तो रोज़ में खेती की जाती है और स्ट्रिप, ठीक है, यानी एक एक आपकी एक क्रॉप उगाई, उसके बाद बुशी प्लांट्स उगा दिए जाते हैं, ठीक है। फिर दूसरी रो में फिर आपकी मेन क्रॉप जो भी आपका वीट है इस तरह की क्रॉप उगाई और फिर आपका बुशी प्लांट उगा दिए। तो इससे क्या होता है, ये क्या करता है, ये वेलोसिटी ऑफ विंड को जो है वो रिड्यूस करता है, जिसकी वजह से सॉइल इरोशन को काफ़ी हद तक जो है बुशी प्लांट्स वो रोक देते हैं और आपकी क्रॉप भी सेफ रहती है। तो इस वजह से सॉइल इरोशन नहीं होता। इसी तरीके से जो कॉन्टर प्लोइंग है वो वाटर का जो फ्लो होता है उसको रोक देता है, जिससे सॉइल इरोशन काफ़ी हद तक रुक जाता है। अब आते हैं कॉर्न और ओट्स पे। देखिए कॉर्न और जो ओट्स हैं, ये जो फसलें हमने पहले ही पढ़ा था कि कॉर्न ओट्स इस तरह की फसलें उगाई जाती हैं, तो ये मेनली यहाँ पे इसलिए उगाई जाती हैं जिससे कि जो एनिमल है उनको फैटन किया जा सके, यानी एनिमल्स को फीड करने के लिए, एनिमल्स को खिलाने के लिए फसल उगाई जाती हैं, और ताकि जो एनिमल्स हैं वो अच्छे खासे मोटे ताज़े हो जाएँ, तो स्पेशली जो पिग्स हैं उनको खिलाने के लिए ये जो फसल है वो उगाई जाती है। और इसको इसलिए करा जाता है ताकि जो पिग्स हैं उनको फिर सेल किया जा सके मीट वगैरह के लिए। अब आते हैं Prairies जो है, इसको एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बन रहा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये कि जो Prairies है उसको ग्रैनरी ऑफ द वर्ल्ड के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, ग्रैनरी ऑफ द वर्ल्ड के नाम से जानते हैं इसको। और ऐसा क्यों बोलते हैं, अगर क्वेश्चन पूछा जाए क्यों बोलते हैं इसको, तो इसलिए बोलते हैं क्योंकि यहाँ पे वीट प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा होता है, सरप्लस मतलब एक्स्ट्रा होता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा होता है, कंज्यूम करने से ज़्यादा यहाँ पे इसकी प्रोडक्शन होती है, तो इट मीन्स इसको एक्सपोर्ट किया जाता है। अच्छा, कॉर्न का भी बहुत बार क्वेश्चन बनता है कि ऐसी कौन सी फसल है जो एनिमल्स को फीड करने के लिए वहाँ पे Prairies में यानी अमेरिका वगैरह में उगाई जाती है, तो ये है आपका कॉर्न। अब आते हैं रेलवेज। देखिए इस तरह की जब हमने एग्रीकल्चर की बात करी तो जब तक एग्रीकल्चर में, क्योंकि अब मैंने अभी आपको बताया एक्सपोर्ट वर्ड का इस्तेमाल किया, क्योंकि ग्रैनरी ऑफ द वर्ल्ड है prairie, सरप्लस वीट प्रोडक्शन है, सरप्लस मतलब एक्स्ट्रा कंजप्शन इतना होता नहीं है, तो ऑब्वियस सी बात है कि अब वो उसको क्या करेंगे, सेल करेंगे। देखिए पॉइंट्स एक दूसरे से कनेक्टेड ही हैं, तो अगर आप थोड़ा सा इसको समझ लेंगे तो आप बहुत अच्छे से अपनी लैंग्वेज में लिख लेंगे, और आप अपनी एग्जाम में जब भी किस तरह के क्वेश्चन आते हैं आप ट्राई करिए अपनी लैंग्वेज में लिखने के लिए। तो यहाँ पे देखिए जब बात हुई कि हाँ एक्स्ट्रा है तो आप बिल्कुल उसको सेल करने के लिए सोचेंगे जिससे और आमदनी हो सके। तो आप आपको चीज़ें को एक्सपोर्ट करना है, इंपोर्ट करना है, जो भी चीज़ करनी है, तो इट मीन्स आपको ट्रांसपोर्टेशन रिक्वायर्ड है, साथ ही आपका कम्युनिकेशन सिस्टम भी थोड़ा सा काम करना चाहिए कि आपको फ़ोन करके पता तो करो कि कहाँ पे कौन सी चीज़ को रिक्वायरमेंट है, कहाँ आप सेल करने वाले हो, डिमांड कहाँ पे है। तो रेलवेज देखिए यहाँ पे रिक्वायर्ड है ट्रांसपोर्ट करने के लिए फार्म प्रोडक्ट्स को कहाँ पे ले जाएगी, जहाँ पे कंज्यूमिंग सेंटर्स हैं, ठीक है, यानी वो सेंटर्स जहाँ पे इन फसलों को कंज्यूम किया जाता है। और जो पोर्ट टाउन्स है, पोर्ट टाउन्स मतलब सी पोर्ट टाउन्स है जहाँ से इन चीज़ों को एक्सपोर्ट किया जाएगा, तो वहाँ पे इन चीज़ों को भेजा जाता है और रेलवेज के द्वारा भेजा जाएगा, ऑब्वियसली बात है। अब आते हैं विनीपेग। देखिए विनीपेग जो है Canada में और है, और इसको गेटवे टू द prairie कहते हैं, ठीक है, गेटवे टू द prairie कहते हैं, यानी मोस्ट ऑफ द आप कह सकते हो ट्रांसपोर्टेशन इसी रूट से होता है। मोस्ट ऑफ द टाउन्स जो इस रीजन में है वो इंडस्ट्रियल टाउन्स हैं, ठीक है, यानी यहाँ पे इस रीजन में जो भी टाउन्स हैं वो इंडस्ट्रियल टाउन्स हैं। इंडस्ट्रियल टाउन्स इट मीन्स यहाँ पे अच्छा खासा बिजनेस होता है। इसमें कौन कौन से इंपॉर्टेंट टाउन्स आ रहे हैं, तो शिकागो है, डेनवर है और विनीपेग है। अब आते हैं advantages of the prairie region. तो देखिए प्रेरी रीजन के एडवांटेजेस क्या हैं, तो यहाँ पे जो मेल्टिंग ऑफ स्नो है due to warm Chinook wind helps in providing moisture to the soil. तो वार्म Chinook जो हवा यहाँ बहती है उसके से स्नो मेल्ट होती है, जिससे कि जो सॉइल में है वो मॉइस्चर हवा जो है उसको प्रदान करती है। रोलिंग प्लेन्स जो है वो वेल ड्रेन्ड है, यानी यहाँ पे आप कह सकते हो कि अच्छे खासे मिट्टी में जो है मॉइस्चर है, पानी होता है, और प्लेन्स जो है वो सूटेबल होते हैं for mechanized large scale farming के लिए, यानी जो यहाँ पे प्लेन्स हैं तो मशीन्स के द्वारा यहाँ पे लार्ज स्केल फार्मिंग होती है, खेती बाड़ी होती है और बहुत लार्ज स्केल में होती है मशीन्स की हेल्प से। डार्क ब्राउन सॉइल है जो कि फुल ऑफ ह्यूमस है, मैंने बोला था आपको कि ह्यूमस कंटेन करती है सॉइल, तभी वो जो है वो बहुत फर्टाइल होती है, और अदर ऑर्गेनिक मैटर भी यहाँ पे इस सॉइल में पाए जाते हैं। तो आइए आप समझते हैं द वेल्ड के बारे में। देखिए जो वेल्ड है ये भी एक temperate grasslands है और ये पाए जाते हैं South Africa में, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि South Africa में जो घास के मैदान पाए जाते हैं उनको वेल्ड नाम से बुलाते हैं। और यहाँ पे देखिए South Africa में ये कहाँ पाए जाते हैं, तो देखिए South Africa में most of the South Africa जो है वहाँ पे हाई प्लेटू होते हैं which slopes from the east to west, यानी वो किस तरफ से आपको ज़्यादा प्लेटू जो है वो कहाँ पे आपको मिलेंगे, किस तरफ ज़्यादा जाते हुए मिलेंगे, तो ये ईस्ट टू वेस्ट डायरेक्शन में जब आप जाओगे तो वहाँ आपको ये इस तरह के हाई प्लेटूज मिलेंगे। नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट जो है प्लेटू का उसको हाई वेल्ड के नाम से जाना जाता है, यानी नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में जो भी प्लेटूज आपको मिलेंगे, ठीक है, टेबल लैंड जो आपको मिलेंगे वो हाई वेल्ड के नाम से जाने जाते हैं। अच्छा, ये जो वर्ड वेल्ड है ये डच भाषा से है और जिसका मीनिंग होता है फील्ड यानी खेत। हाइट ऑफ जो वेल्ड रेंजेस होती है, जो वेल्ड की आप कह सकते हो जो हाइट्स होती हैं वो डिफरेंट डिफरेंट होती हैं, तो between 600 metre to 1100 metre above sea level से। वेल्ड जो होता है बाउंडेड, ठीक है, जो वेल्ड है ये कहाँ कौन कौन से एरिया में है, तो ये ड्राकेन्सबर्ग माउंटेन्स और ईस्ट में और Kalahari desert on the west, तो ये उनसे घिरा हुआ है। Range of hills called the Witwatersrand, run across the veld, ठीक है, एक रेंज है हिल्स की जिससे विट वाटर्स रेंज के नाम से बोलते हैं, वो भी वेल्ड को, वेल्ड पे पाई जाती है, उसके चारों तरफ पाई जाती है। अब आते हैं जो ऑरेंज और लिम्पोपो रिवर्स हैं, ये ट्राइब्यूटरीज रिवर्स हैं जो यहाँ पे इस रीजन को ड्रेन करती हैं। अब आते हैं क्लाइमेटिक Conditions पे, तो देखिए किस तरह की क्लाइमेटिक कंडीशन है यहाँ पे। तो South Africa जो है वो वार्म टेम्परेट जोन में पाया जाता है, सदर्न हेमिस्फीयर में माइल्ड क्लाइमेट है यहाँ पे, और एल्टीट्यूड ऑफ द प्लेटो की वजह से, ठीक है, due to the altitude of the altitude of the plateau, तो एक बार ये मिसप्रिंट हो गया तो एक एल्टीट्यूड आप यहाँ हटा दीजिएगा। जो प्रेजेंस है ओशंस ऑन थ्री साइड्स, और जो कोल्ड बेंजुला करंट है, ठीक है, सी करंट है, ocean current which flows along the west coast, तो ये पाई जाती है, ये कहाँ फ्लो करती है, वेस्ट कोस्ट पे। समर्स जो है यहाँ पे वार्म होते हैं और वेट होते हैं, और डे टेम्परेचर जो है 22 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच जाता है जोहानिसबर्ग में। जुलाई जो है वो कोल्डेस्ट मंथ है यहाँ का, और रेनफॉल देखिए स्कैंटी होती है और काफ़ी जो ये सूखा भी पड़ जाता है इस इलाके में जून, जुलाई और अगस्त में। अब आते हैं फ्लोरा और फाउना पे, किस तरह की वेजिटेशन और एनिमल्स यहाँ पाए जाते हैं। तो देखिए एक सेमी एरिड क्लाइमेटिक कंडीशन है यहाँ पे, और यहाँ पे मेजर पार्ट जो इस प्लेटू में है वो घास पाई जाती है, रेड ग्रास जो है वो यहाँ पे ग्रो होती हैं बुश Veld में, बुश Veld इलाके में। एकेसिया और जो मेरुला है वो हाई Veld में पाई जाती हैं। एलिवेशन जो है ग्रेजिंग लैंड्स का वो बिटवीन वन थाउजेंड मीटर और टू थाउजेंड मीटर, यानी इतनी ऊंचाई पे जो है ग्रेजिंग लैंड्स जो हैं वो पाए जाते हैं। यानी जो ये घास है वो ज़्यादातर जो एनिमल्स हैं उन, उन वो इस घास को खाते हैं, तो ये ग्रेजिंग लैंड के नाम से जाने जाते हैं। मेन जो एनिमल्स यहाँ पाए जाते हैं वेल्ड्स में वो लायंस हैं, चीताज हैं, लेपर्ड्स हैं और कुडूज हैं। देखिए कुडूज एंटीलोप होते हैं, जिस तरह से बारहसिंगा होते हैं तो उस तरह से सिमिलर प्रजाति के जानवर ये होते हैं। थर्ड है people and the economic activities की किस तरह के जो यहाँ पे लोग हैं वो किस तरह की इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ करते हैं, किस तरह से अपने लाइवलीहुड को अर्न करते हैं। तो सॉइल देखिए यहाँ की इतनी फर्टाइल नहीं होती, तो जाहिर सी बात है जब सॉइल फर्टाइल नहीं है तो एग्रीकल्चर नहीं हो सकता। तो एग्रीकल्चर के अलावा फिर और क्या कर सकते हैं यहाँ पे लोग। तो Veld जो है यहाँ पे कैटल रियरिंग होती है, यानी जानवरों को यहाँ पाला जाता है और वो एनिमल्स को इसलिए यहाँ पालते हैं ताकि वो मिल्क और मीट उनसे ले सकें। और जो क्रैमरीज हैं, ठीक है, तो जो क्रैमरीज हैं जो लोग मक्खन और ये चीज़ वगैरह बनाते हैं तो वो बटर और चीज़ बनाते हैं डोमेस्टिक नीड्स के लिए और अपने खाने के लिए, साथ ही साथ वो उसको एक्सपोर्ट भी करते हैं क्योंकि इतना सारा मिल्क प्रोडक्शन हो जाता है तो जाहिर सी बात है इतनी सारी चीज़ें हो रही हैं प्रोड्यूस, तो बाकी सारी चीज़ों को ख़रीदने के लिए वो इन चीज़ों को एक्सपोर्ट करते हैं और उनसे जो पैसा मिलता है उनसे बाकी चीज़ों को वो ख़रीदते हैं। इसके अलावा देखिए ऐसा नहीं कि बिल्कुल यहाँ पे खेती बाड़ी नहीं होती, तो कुछ क्रॉप्स यहाँ उगाई जाती हैं। तो मेज़ है, वीट है, बार्ले है, ओट्स है, sugar cane, cotton, tobacco, potatoes, इस तरह की जो कुछ फसलें हैं वो यहाँ पे उगाई जाती हैं। साथ ही देखिए मेनली कहा गया है कि मेनली यहाँ पे कैटल रियरिंग का काम होता है। फ्रोजन मीट और जो बीफ है वो एक्सपोर्ट की जाती है सदर्न यूरोप में, यानी मीट और बीफ को जो है फ्रोज करके, ठीक है, उसको सदर्न यूरोप में बेचा जाता है, यूरोपियन कंट्रीज़ में।
शिप रीयरिंग जो है वो मेन ऑक्यूपेशन है यहाँ पे, और जो शिप है वहाँ पे फाइन क्वालिटी और जो वूल है और वो पाई जाती है, ठीक है। और मेरिनो ब्रीड यहाँ पाई जाती है, एंगोरा गोट्स जो हैं वो भी यहाँ पाई जाती हैं। और ये क्या प्रोड्यूस करती है, मोहेर और लेदर, ठीक है। मोहेर यानी वूल, यहाँ पे फाइन क्वालिटी जो वूल है वो ये प्रोड्यूस करती हैं और लेदर भी प्रोड्यूस करती हैं। South Africa जो है यहाँ पे लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है मोहेर का इन द वर्ल्ड, ठीक है। इस तरह की ऊन का ये वर्ल्ड में सबसे लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है। साथ ही सेकंड लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है मेरिनो वूल का, यानी ये सेकंड लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है जो मेरिनो वूल को दुनिया में बेचता है, किसके बाद, ऑस्ट्रेलिया के बाद। यहाँ पे वेल्ड में बहुत मिनरल्स, रिच मिनरल्स भी पाए जाते हैं, जैसे कि गोल्ड जो है वो विट वाटर्स रैंड में पाया जाता है। और एरिया, और ये एरिया देखिए विट वाटर्स रैंड जो एरिया है वो कहाँ है, तो ये वाल रिवर और जोहान्सबर्ग एरिया जो है नॉर्थ ईस्ट South Africa के बीच का इलाका जो है और उसको विट वाटर्स रैंड कहते हैं। और यहाँ पे माइनिंग ऑफ गोल्ड और डायमंड्स जो हैं South Africa में हमेशा से इतना ज़्यादा होता था, जिसकी वजह से यूरोपियन कंट्रीज यहाँ पे बहुत ईजिली अट्रैक्टेड हुई। डिस्कवरी भी यहाँ पे आयरन ओर और कोल जो है पाया जाता था, जिसकी वजह से डेवलपमेंट हुई आयरन और स्टील इंडस्ट्री की। साथ ही देखिए जोहान्सबर्ग जो है वो गोल्ड कैपिटल वर्ल्ड का कहा जाता है और किम्बरले जो है वो फेमस है डायमंड्स के लिए। इसके अलावा ये जो दिस एरियाज जो हैं, बिल्कुल अगर इतनी सारी यहाँ पे चीज़ें हो रही हैं, आ, इतने सारे मिनरल्स हैं, तो जाहिर सी बात है नेटवर्क ऑफ ट्रांसपोर्टेशन और कम्युनिकेशन भी बहुत अच्छा होना चाहिए, जिससे कि बिजनेस यहाँ पे बहुत अच्छे से हो, इंपोर्ट एक्सपोर्ट बहुत अच्छे से हो। तो आई होप ये चैप्टर आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। So thank you everyone and please like share subscribe this channel for more updates.